हम आपको आज एक ऐसी कहानी दिखाना चाहते हैं। ये पक्षियों को हर रोज इसी तरह से आ, दाना डालती हैं। बेजुबान पक्षियों के लिए कोई आगे आया है। आप सभी ने लॉकडाउन के बीच ऐसी तस्वीरें देखी होगी जहां समाज सेवी ज़रूरतमंद और गरीब लोगों की सेवा करने, उनको भोजन पहुंचाने आ गया है। लेकिन हम आपको आज एक ऐसी कहानी दिखाना चाहते हैं, एक छोटी सी मासूम बच्ची, इसका नाम रोशनी है। ये पक्षियों को हर रोज़ इसी तरह से आ, दाना डालती है, उनको खाना खिलाती है। और जबकि अब आप जानते हैं कि देश में पूरे लॉकडाउन है, हालांकि लोग ज़रूरतमंद लोगों की मदद के लिए आगे आए हैं, इंसानों के लिए आगे आए हैं, लेकिन बेजुबान पक्षियों के लिए कोई आगे आया है। तो ये प- बच्ची, हम इनसे बात करेंगे, जानेंगे क्या नाम है। आ, बेटा क्या नाम है आपका?
रोशनी।
रोशनी, आप हमें यहाँ आते हो रोज और दाना डालते हो? रोज आते हो?
हाँ।
कहाँ रहते हो आप?
वहाँ सामने।
पास में रहते हो आप। कब से रोज, कब से आते हो आप?
रोज।
रोज दाना डालते हो यहाँ आके? स्कूल जाते हो? अभी छुट्टी चल रही है, सब बंद है। और पक्षियों का आप ऐसे ही ख्याल रखते हो, रोज दाना उनको डालते हो, ये सब ऐसे। ये रोशनी है, छोटी सी बच्ची है जो लगातार पक्षियों का ध्यान भी रखती है। और ये यही नहीं, कुछ जो लोग हैं जो सेवा में जुटे हुए हैं वो लोग भी यहाँ पहुँचते हैं और पक्षियों को दाना भी डालते हैं। तो ये तस्वीरें बहुत कुछ कहती भी है। आप देखिए, देश भर में ऐसी तस्वीरें हमने देखी है जहाँ लोग समाज सेवा भी कर रहे हैं और कुछ ऐसी तस्वीरें भी देखी जहाँ समाज सेवा के साथ काफ़ी लोग अपनी जागरूकता फैला रहे हैं। तस्वीरों को आपने सोशल मीडिया पर या किसी तरह से प्रमोट करते हुए देखा होगा। लेकिन इस बच्ची की तस्वीर आज हम आपको इसलिए दिखाना चाह रहे हैं क्योंकि छोटी सी बच्ची काफ़ी देर से मैं यहाँ मौजूद हूँ, लगातार यहाँ पक्षियों को दाना डाल रही है और इसका रोज का ये काम है कि यहाँ आती है, इसी तरह से पक्षियों को, कबूतरों को दाना डालती है। शायद कोई आ, मीडिया का ध्यान या किसी का ध्यान इस ओर नहीं गया होगा, लेकिन ये वाकई में एक बहुत अच्छी कहानी है क्योंकि आप देखिए पूरे देश में लॉकडाउन के बीच जहाँ ज़रूरतमंद लोगों तक खाना पहुँच रहा है, वहाँ सबसे ज़रूरी है कि बेजुबान पक्षियों के लिए, जानवरों के लिए भी खाने की व्यवस्था की जानी चाहिए। और ऐसा कई तबके, कोई वर्ग और समाज सेवी भी है जो लगातार ये काम कर भी रहे हैं। लेकिन आप देखिए कुछ जो नहीं कर पा रहे, अपने हद तक जितना कर पा रहे हैं वो लोग काम कर भी रहे हैं। और उसी का ही उदाहरण ये छोटी सी बच्ची रोशनी है जो लगातार यहाँ आती है, घर पास में ही आ, ये रहती है। अगर आप इसको देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, आ, मध्यम वर्ग परिवार से होंगी, लेकिन आ, पक्षियों से जो लगाव और प्रेम है वो उनका झलकता है। ये बताओ, आप पक्षियों को कब से ऐसे काम करते आ रहे हो?
बहुत दिन से।
बहुत दिन से करो। पक्षियों से लगाव प्रेम है आपको? कबूतरों को पसंद करते हो? पसंद करते हो, इसलिए आते हो यहाँ पे आप, हैं?
पक्षियों से लगाव और प्रेम ही है कि जो रोशनी को यहाँ खींच के लाता है। तो इस वक्त ये रोशनी एक उदाहरण है हमारे समाज के सामने, देश के सामने कि लॉकडाउन के बीच एक पहल है, एक कोशिश है कि बेजुबान पक्षियों तक खाना पहुंचाना। और Navtej TV भी आपसे अपील करता है कि अगर आप सेवा में जुटे हुए हैं, इंसान तक भोजन पहुंचा रहे हैं, मजदूरों तक भोजन पहुंचा रहे हैं, तो एक फ़र्ज ये भी निभाए कि जो बेजुबान पक्षी है, जानवर है, जिन तक खाना नहीं पहुंच रहा, उनको भी खाना उपलब्ध कराया जाए। तो ये बेहद ज़रूरी भी हो जाता है। आप देखिए रोशनी को अगर आप एक बार फिर देखेंगे, ये बच्चे कबूतरों को दाना लगातार डाल रही है और रोज ये यही करती है, आ, आ, पास में ही रहती है और लगातार जो पक्षी है उनको इसी तरह से दाना डालती है। लेकिन एक समाज के सामने एक सीख है और एक पहल है जिसको सभी को देखना चाहिए। कैमरामैन धर्मेंद्र प्रजापत के साथ मैं विपुल माहेश्वरी, Navtej TV, jaipur.
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.